लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडिया लाइफ को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत देए सभी दिल्ली वासियों को मेरा नमस्कार पिछले एक साल से जब से कोरोना शुरू हुआ है मैं समय समय पे आपके बीच में आके सभी तथियों को परिस्थितियों को इमानदारी के साथ आपके सामने रखता रहूं आपसे चर्चा करता रहूं एक चीज हम लोगों ने हमेशा गांठ बांद के रखे ही आपको कभी गलत अत्थे नहीं दिये आपसे कभी जूट नहीं बोला जो था आपके सामने रख दिया अगर स्थिती अच्छी थी तो भी आपको बताया स्थिती खराब थी तो भी आपको हमने इमानदारी से बताया क्योंकि हम पहले दिन से समझ ग सामना नहीं कर सकते हैं, जनता का सहयोग और जनता की सहभागिता इस पूरे संघर्ष में बेहत जरूरी है, और जब तक जनता को सच नहीं बताया जाएगा, सारे तथे जनता के सामने नहीं रखे जाएंगे, तब तक जनता के भागिदारी सुनिश्चत करना असंभव था, इ हमने test नहीं कम होने दिये, आज डिली के अंदर सबसे जादा टेस्ट हो रहे हैं, मैं तो ये कहांगा कि अगर परती दस लाख की population पे देखा जाए, तो शायद पूरी दुनिया में सबसे जादा test डिली में हो रहे हैं, मैंने देखा कि कई जगों पे उन्होंने टेस्ट कम कर दिये टेस्ट कम कर दिये तो केस कमाने लग गए इस तरह से तथ्यों के साथ कई जगे हेर फेर करने की कोशिश की गई हमने ऐसा नहीं किया हमने टेस्ट कम नहीं किये उल्टे कम करने के वज़े हमने दिली में टेस्ट कई गुणें बढ़ा दिये। आज लगबग एक लाख टेस्ट दिली में डेली हो रहे हैं। हमने मौत के आंकड़े आपसे नहीं छुपाए। जितनी मौते होती थी हमने सब आपके सामने रखे। इमानदारी से रखे। अगर ज्यादा हो रही थी तो ज्यादा बताई कम हो रही थी तो कम बताई। कितने बेड्स हैं, कितने ICU बेड्स हैं, क्या परिस्थितियां हैं, हर चीज आपके सामने इमानदारी के साथ रखे। और इसी वज़े से जब भी हमने कड़े निरने लिये, हमें आपका पूरा सहयोग मिला। दिली की जनता का पूरा सहयोग मिला। मैं हमेशा कहता हूँ कि हमारी दिल्ली एक परिवार है दिल्ली के दो करोड लोग एक परिवार है और जब परिवार में कोई आपदा आती है तो सारे परिवार के लोग मिलके उसका सामना करते हैं अब भी हम सभी मिलके इसका सामना करेंगे पहले भी जीत हुई थी अब भी ज केस आये हैं उसके पिछले 24 घंटे में लगबग 25,000 केस आये थे तो पिछले 3-4 दिन से रोज हम देख रहे हैं लगबग 25,000 के करीब केस आ रहे हैं पॉजिटिविटी बहुत जादा बढ़ गई है संक्रमंदर बहुत जादा बढ़ गई है दिली के अंदर अस्पतालों में उपलब्ध बेड्स की भारी कमी हो रही है डेली 25-25,000 अगर पेशेंट्स आएंगे तो कोई भी विवस्था चरमरा सकती है दिली के अंदर बेड्स की भारी कमी हो रही है आईस्यू बेड्स दिली में लगबग खतम हो गए हैं आज सुबह मैं एप पे देख रहा था 100 से भ कहारी कमी हो रही है कल हमने सेंट्रल गवर्मेंट को भी लिखाया उनसे बात्चीच चल रही है परसो रात को एक हादसा होते होते बचा एक प्राइवेट हॉस्पेटल ने हमें बताया कि परसो रात को तीन बजे के करीब उनके अस्पिताल की ऑक्सीजन लगबग खतम हो ग कि दवाईयों की कमी हो रही है रेमडेसेविर दवाई की खासकर काफी कमी हो रही है यह सारे तथे मैंने आपको डराने के लिए नहीं बताए यह सारी परिस्थिती है और इन परिस्थितियों में हमें अब अगला कदम क्या उठाना है इस पे चर्चा करने के लिए मैंने आ हेल्थ सिस्टम को बड़े अच्छे तरीके से मैनेज किया दिली में चौथी वेव आई है पहली वेव पिछले साल जून में आई थी जिसमें साड़े चार हजार के करीब केस आए थे दूसरी वेव आई फिर सितंबर में फिर तीसरी वेव आई जिसमें साड़े आठ हजार के करीब केस आये थे दुनिया के कई शहर ऐसे हैं बड़े बड़े देशों के विक्सित देशों के शहर जहां छे हजार केस आये तो उनका पूरा हेल्थ सिस्टम चरमरा गया कोलाप्स कर गया दिल्ली में साड़े 8000 केस आये पिछली बार तीसरी वेव में तब भी हमारा सिस्टम कोलाप्स नहीं किया उल्टे हमने और ज्यादा अपनी तयारियां शुरू कर दी आज 25000 केस आये हैं अब दिल्ली का हेल्थ सिस्टम अपनी सीमा तक पहुंच गया है हमारा हेल्थ सिस्टम अब बहुत ज़्यादा तनाव में है मैं यह नहीं कहूंगा कि हमारा हेल्थ सिस्टम अभी कॉलाप्स किया है लेकिन आज हमारा हेल्थ सिस्टम बहुत ज़्यादा तनाव में है किसी भी हेल्थ सिस्टम के अपनी सीमाई होती है खूब नए हॉस्पिटल खोले हैं, महला क्लिनिक, पॉली क्लिनिक बनाए हैं, बहुत बड़े स्तर के उपर स्वास के खितर में काम हुआ है, यही कारण है कि आज 25,000 केस के उपर भी दिल्ली का सिस्टम चल रहा है, लेकिन अब इसके बाद अगर तुरंत कुछ कठोर कदम न हो जाए, जैसे हमेंने बताया कि कल एक अस्पताल में ऑक्सिजन बिल्कुल खतम हो गई थी, और बहुत बड़ी तरासदी होते होते बची, मैंने वीडियो देखे हैं, तस्वीरे देखे हैं, आपने भी देखे होंगे सोशल मीडिया पे, दुनिया के कई शहर ऐसे हैं, जह और एलजी साब की मीटिंग होई, और इन सारे पहलूँ के उपर, सारी परिस्थिती के उपर काफे विस्तार से बाचीत होई, और उस बाचीत के बाद हमें ये लगा, कि दिल्ली का हेल्थ सिस्टम बड़ी मात्रा में और अधिक पेशेंट्स अब लेने में असमर्थ है, अ कॉरिडोर के अंदर पेशेंस पड़े हैं, सडकों पे लोग दम तोड़ रहे हैं, आज सभी परिस्थितियों का जाय जा लेने के बाद, आपकी सरकार को ये लगता है, कि दिल्ली में कुछ दिन के लिए लॉकडाउन लगाना ज़रूरी है, तो आज रात को दस बजे से, अ खाने पीने की, मेडिकल विवस्थाओं की वो जारी रहेंगी, ये शादियों का सीजन है, लोगों के बड़े मुश्किल से रिष्टे बनते हैं, हम उनके रिष्टे तोड़ना नहीं चाहते, तो लोगों की शादियां संपन हों, लेकिन केवल पचास लोगों के पर पाबंदी रहेगी, मैंने और LG साहब के हम दोनों ने निरने तब लिया है, जब हमारे पास कोई उपाए नहीं बचा था, हमारे लिए निरने लेना असान नहीं था, क्योंकि मैं समझ सकता हूं कि लोगों के रोजगार खतम हो जाते हैं, लोगों की कमाई खतम हो जाती ह और खास कर सबसे गरीब तब के लिए तो यह बेहद मुश्किल होता है, जो दिहारी करके रोज कमाते हैं, उनके लिए तो बेहद मुश्किल हो जाता है, पिछली बार जब देश में लोगडाउन लगा था, हमने देखा कि किस तरह बड़ी संख्या में प्रवासी मजदूर अपने गाउं जाने लगे थे, उनसे मैं खास तोर से हाथ जोड के अपील करना चाहता हूं, यह छोटा सा लोगडाउन है, छे दिन का, दिली छोड के मत जाईएगा, आपके आने जाने में इतना समय खराब हो जाएगा, इतना पैसा खराब हो जाएगा, इतनी उर्जा खर मानिये हम पूरी मानदारी के साथ सब मिलके लड़ेंगे, तो जल्दी इस मुच्सिबत से छुटकारा पाएंगे, मैं आपको यकीन दिलाता हूं, सरकार आपका पूरा ख्याल रखेगी, मैं हूना, मुझ पर भुरूसा रखिये, मेरी दिली के सभी नागरिकों से अपील है कि ये निरने हमने बहुत मुश्किल से लिया है, आप सब लोग जानते हैं कि मैं लॉकडाउन के सक्त खिलाफ रहा हूं, हमेशा से मैंने लॉकडाउन का विरोध किया है, मेरा ये मानना है कि लॉकडाउन से करोना खतम नहीं होता, लॉकडाउन से करोना की स्पीड कम हो जा ताकि हेल्थ सिस्टम को और दुरुस्त किया जा सके ये जो छे दिन का लॉकडाउन हम लगा रहे हैं ये जो छे दिन हम ले रहे हैं आप से इन छे दिनों के अंदर हम बहुत बड़े स्थर के उपर और दिल्ली में बेड्स की विवस्था करेंगे केंदर से हम मदद मांग रहे हैं उनसे लगातार संपर्क में हैं केंदर सरकार हमारी मदद भी कर रही है उसके लिए हम केंदर सरकार के शुक्र गुजारें उनसे आक्सीजन की विवस्था करेंगे दवाईयों की विवस्था करेंगे इस lockdown के समय को हम इन सब चीजों के लिए इस्तिमाल करेंगे मेरी अब सब लोगों से गुजारिश है कि lockdown का पूरी तरह से पालन करें घर से बाहर इस दौरान ना निकलें पहले भी हमने कई कठिन निरने लिए और आपने मेरा पूरा साथ दिया मुझे पूरी उम्मीर है आज भी आप मेरा साथ देंगे हम मिलके इसका मुकाबला करेंगे और जरूर जीतेंगे नमशकर